आज हम आलू और गोभी की बहुत ही झटपट वाली रेसिपी बना करके तैयार करेंगे। हमने गोभियों को इस तरीके से कट कर लिया और गर्म पानी में हमने थोड़ा सा इसको धो लिया है। ज़रूर धोना चाहिए क्योंकि इसमें कभी-कभी कीड़े भी होते हैं जो और जो गोभी होते हैं गोभी गंदा भी हो जाता है। और हमने कुछ छील करके आलू लिए हैं। जितनी क्वांटिटी में आप इस रेसिपी को बनाना चाहते हैं उतने ही आप आलू और गोभी ले लें। देखो हमने दोनों चीज़ों को अच्छे से कट करके धो लिया है। आप इसी तरीके से गर्म पानी में गोभी के फूल को ज़रूर धो लें, जिससे जो आपका गोभी का फूल अच्छे से साफ़ हो जाएगा और इसमें कीड़ा वगैरह होगी तो कीड़ा वगैरह भी निकल जाएंगे। और हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरीके से लंबाई में कट कर लिया है। और कुछ हमने लहसुन की कलियां ली हैं। यदि आप लहसुन प्याज ना खाते हो तो बिना लहसुन प्याज की भी आज की यह रेसिपी आप बना करके तैयार कर सकते हो। बहुत ही कम ऑयल में यही से आप बना करके तैयार कर सकते हैं। आधी चम्मच हमने सरसों का ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। जब हमारा सरसों का ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका था तो हमने इसमें एक तेज़पत्ता डाल दिया है। एक चम्मच भर के हमने इसमें छोटी चम्मच से जीरा डाल दिया है। और जो हमने लहसुन प्याज ली थी, लहसुन प्याज को भी हम इसमें डाल देंगे और प्याज को हम थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे। जब ये हमारी प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी, हम तेज़ गैस पर ही इसको लगातार सॉफ्ट करेंगे, चलाते हुए अच्छे से सॉफ्ट करेंगे, जिससे जो हमारी प्याज है चारों तरफ से अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। और जो हमने गोभी लिया था, गोभी को हम इसमें डाल देंगे और इसी के साथ में हम गोभी को तेल में फ्राई कर लेंगे। कभी-कभी आप लोग पहले गोभी को तेल में फ्राई कर लेते हो तो इसमें दोगुना तेल हो जाता है और वो आपकी बहुत ही ऑयली सब्जी बन करके तैयार होती है। जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही कम ऑयल में आपकी आलू और गोभी की सब्जी बन करके तैयार होगी और खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। और बहुत, और जो हमने आलू लिए थे, आलूओं को भी हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा आलू को भी इसी के साथ में हम फ्राई कर लेंगे। आलू तो गोभी से जल्दी पक करके तैयार हो जाते हैं, इसलिए हमने आलू को बाद में डाला है, गोभी को हमने पहले से डाल दिया था। और जो हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, थोड़ा सा हमने यहाँ पर छबीला लिया है और एक हमने बड़ी इलायची ली थी, उनको हमने इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके इसमें डाल दिया है। जब आप इस तरीके से खड़े मसाले डाल करके यह सब्ज़ी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही खुशबूदार आपकी सब्ज़ी बन करके तैयार होगी। और उसी के साथ में हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल दें, जितनी ज़रूरत हो आप उतना ही इसमें नमक डाल दें। हमने एक चम्मच भर के इसमें नमक डाल दिया है। नमक डालने से जो हमारी सब्जियां हैं और ही जल्दी अच्छे से पक करके तैयार हो जाती हैं। यकीन मानिए दोस्तों, आप एक बार बना करके देखें तो आपकी जो सब्जी है बहुत ही अच्छे से पक करके तैयार। और मीडियम गैस पर हम दोनों चीज़ों को अच्छे से पका लेंगे। अभी हम इसमें मसाला नहीं डालेंगे, थोड़ी देर के लिए हम इनको ढक करके पकने देंगे, जिससे जो हमारी सब्जियां हैं और ही जल्दी अच्छे से पक करके तैयार होगी। यदि आप बिना ढके हुए इसको पकाना चाहते हैं तो बिना ढके हुए भी इस सब्जी को आप पका सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमने दो मिनट तक मीडियम या लो गैस पर हमने इसको अच्छे से ढक करके पका लिया है, जिससे जो हमारी सब्जियाँ हैं पक जाएँगी और घुलेंगी नहीं, अच्छी एकदम बिल्कुल खड़ी खड़ी दिखेंगी, खाने में भी टेस्टी लगेंगी और देखने में भी अच्छी लगेंगी। देखो जो हमारे गोभी है, गोभी भी पक चुके हैं और आलू भी पक चुके हैं। हमने एक मिनट के लिए और इनको ढक दिया था, जिससे जो हमारी सब्जी है और अच्छे से पक करके तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। अभी हमने इसमें कोई भी मसाला नहीं डाला है। देखो हमारी दोनों चीज़ें अच्छे से पक करके तैयार हो चुकी हैं। पहले तो हम इसमें टमाटर डालेंगे। हमने दो टमाटर लिए हैं, दो टमाटर को हम इसमें अच्छे से डाल देंगे और पकने देंगे। टमाटर तो बहुत ही जल्दी सॉफ्ट होकर के तैयार हो जाते हैं, इसलिए हमने टमाटर को बिल्कुल बाद में ही डाला है। जैसे ही हमारे टमाटर थोड़े से सॉफ्ट होने लगेंगे तो हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और हल्दी पाउडर को अच्छे से मिक्स कर देंगे। हल्दी पाउडर से बहुत ही अच्छा सब्जी में कलर आ जाता है। और इसमें हम एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच भर के हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा करें। हमारी कम तीखी वाली लाल मिर्च है, इसलिए हमने इसमें एक चम्मच भर के लाल मिर्च डाल दी है और अच्छे से मिक्स कर दिया है। और गैस को हम बिल्कुल धीमा कर देंगे और धीमी गैस पर इन मसालों को हम अच्छे से पकने देंगे। और लास्ट में हमने थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है। इसमें हम कोई बहुत ज़्यादा स्पेशल मसाले नहीं डालेंगे, जो आपके किचन में मसाले होंगे वही मसाले से आज हम इसकी सूखी सब्ज़ी बना करके तैयार करेंगे। आप यदि इसी सब्ज़ी को मिक्स सब्ज़ी में बनाना चाहते हैं तो खूब सारी सब्जियां एक साथ में काट लें और इसी तरीके से मिक्स सब्ज़ी भी बना करके तैयार कर लें। हमने देखो इसमें थोड़ी सी हरी पत्ती डाल दी है। बहुत ही अच्छी हमारी खुशबूदार आज की आलू और gobhi ki sabzi बन करके तैयार हो चुकी है। दोस्तों बहुत ही सबको आज पसंद आने वाली है यह सब्जी। देखो हमारे गोभी को फूल पक अच्छे से चुके हैं और हम बिल्कुल भी गले नहीं हैं, कितने अच्छे एकदम बिल्कुल खड़े खड़े दिख रहे हैं। जब आप इस तरीके से बनाएंगे तो ना तो बहुत ज़्यादा ऑयल होगा, ना ही आपकी जो सब्जियां हैं गलेंगी, बहुत ही अच्छे से पक करके तैयार होंगी। और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।